Hi there, it's Huzaifa Rana and welcome to my channel. So आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप कैसे किसी भी ग्रुप में या किसी की भी प्राइवेट चैट में जाकर उसकी एक स्पेसिफिक चैट को फाइंड आउट कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं। सो, इसकी ज़रूरत ज़्यादातर उस वक्त पेश आती है जब आप किसी ग्रुप में चैट कर रहे हैं और आपको एक स्पेसिफिक चैट निकालनी है, मगर उस ग्रुप में इतनी जल्दी से मैसेज पाइल अप हो रही है और इतने बल्क में मैसेज आ रही है कि आपको एक स्पेसिफिक चैट निकालने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। तो उसमें आपको इस ट्रिक को यूज़ करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। सो फॉर एग्ज़ाम्पल ये वाला एक ग्रुप है, तो इस वाले ग्रुप में मैंने एक मैसेज रीड आउट किया। फॉर एग्ज़ाम्पल इस वाले मैसेज को मैंने रीड आउट किया, तो रीड आउट करने के बाद मैंने या तो इसको स्क्रॉल कर दिया या तो बल्क में बहुत ज़्यादा मैसेज आ गए। तो अब मैंने उसी स्पेसिफिक मैसेज को रीलोकेट करना है, तो वो मैं कैसे करूँगा, और वो भी मैंने विद इन फ्यू सेकेंड्स करना है। तो सबसे पहले उसी ग्रुप के टॉप राइट कॉर्नर पर जाना है, देन यहाँ थ्री डॉट्स पर टैप करना है, देन उसके बाद यहाँ सर्च पर टैप करना है। तो फॉर एग्जांपल मैंने आपको बताया था कि मैंने उस मैसेज को रीड आउट किया, तो उस मैसेज को रीड आउट करने के बाद मुझे उसका थोड़ा बहुत तो कीवर्ड्स याद ही हो गया कि उसमें क्या बात हुई है। सो फॉर एग्जांपल मुझे एक कीवर्ड याद है, उसमें नैव बार की बात हुई थी। नैव बार मैं इधर राइट डाउन कर दूंगा, देन यहाँ सर्च पर क्लिक करूँगा, देन ये देखिए मुझे वही स्पेसिफिक मैसेज मिल गया। अगर आपको बहुत ज़्यादा यहाँ नैव बार बहुत ज़्यादा जगह यूज़ हुआ हुआ है तो आप इधर से इसको चेक भी कर सकते हैं। अभी एक ही जगह यूज़ हुआ है तो वो मुझे एक ही मैसेज को दिखा रहा है और यही वाला स्पेसिफिक मैसेज था जिसको मैंने रीलोकेट करना था। सो, अब हम एक और कंडीशन ले लेते हैं जिसमें आपको उस मैसेज का कोई कीवर्ड याद नहीं है, उस स्पेसिफिक मैसेज का कोई कीवर्ड याद ही नहीं है, मगर आपको उस स्पेसिफिक मैसेज का ये ज़रूर याद है कि वो मैसेज किया किसने था, किस स्पेसिफिक बंदे ने पोस्ट किया था। तो उसके लिए भी हमने क्या करना, हमने सबसे पहले टॉप राइट कॉर्नर पर जाना है, देन यहाँ सर्च पर जाना है और उसके बाद उस स्पेसिफिक बंदे का नाम राइट करना है। फॉर एग्जांपल उसका नाम रहमान था, तो हमने बिल्कुल वही नाम इधर राइट करना है। देन उसके बाद आपने इस एरो पर क्लिक करते जाना है। देन एट लास्ट आपको वो सारे मैसेज मिल जाएंगे जो कि इस नाम से पोस्ट हुए थे। सो फिर दोबारा इस एरो पर क्लिक करेंगे, सो एट लास्ट आपको वो मैसेज मिल जाएगा। फॉर एग्जांपल ये था मैसेज, ये देखिए मैंने दो तीन दफ़ा उस एरो पर क्लिक किया और उस नाम से जो पोस्ट हुआ हुआ था मैसेज, स्पेसिफिक मैसेज जो कि मैंने रीलोकेट करना था वो मुझे अब मिल गया। सो, इसी तरीके से आप किसी भी मैसेज को रीलोकेट कर सकते हैं और वो भी विद इन फ्यू सेकेंड्स, बजाय इसके कि आप हर मैसेज को फिगर आउट करें कि ये वो मैसेज है या नहीं और कोई आवर्स के बाद ही आप उस मैसेज को रीलोकेट करें, तो वो बहुत ज़्यादा cumbersome टास्क हो जाता है। सो स्पेसिफिक प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए इस स्पेसिफिक फीचर को इंट्रोड्यूस करवाया गया है whatsapp में, ताकि आप किसी भी स्पेसिफिक चैट को रीलोकेट कर सकें। सो, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर इस वीडियो के रिलेटेड आपको कोई भी क्यूरीज है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर उसका जवाब दूंगा। Thank you.